उरिसा की राजधानी भूवनेश्वल में देश का पहला ग्रेन एटियम अनाज वित्वन मशीन लॉंच हुआ ये सार्वजनिक वित्वन प्रडाली पीडियस के लभार्तियों को 24-7 अनाज देगा उरिसा की खादि मंत्री कृष्ण चंद्रपात्वा ने 8 अगस को भारत में वर्ल्ड फूड डिस्रिब्यूशनल इवेंट के डिप्टी कंट्री डैवेक्टर नोजोमी हाशिमोतो की मौचूद्गी में अनुपूर्ती एटियम लॉंच किया इसकी खास बात ये है कि ये मशीन 5 मिनट में 50 किलो अनाज बाट सकती है और जल्दी ओडिसा के बाकी जिलो में भी ऐसे ही एटियम शुरू किये जाएंगे मंत्री पात्वा ने बताया कि ग्रेन एटियम से अनाज लेने की प्रोसेस बहुत ही असान बनाए गई है कोई भी राशन कार्ट धावी अपना धाव या राशन कार्ट नंबर दर्च करके और बायो मेट्रेक ऑथेंटिकेशन के बाद अनाज ले सकता है एटियम 24 घंटे चावल गेहू वित्वित करेगा अनुपूर्ती पाच मिनट में 50 किलोग्राम तक अनाज बाढ़ सकती है जसमें गलती की गुंचाई शूने दश्रवलव शूने एक पतिशुत है